Hello everyone, welcome back to my channel. So today we will discuss about the cycloaddition reaction, ठीक है, और उसमें भी हम बात करेंगे डीज़-एल्डर रिएक्शन की। ठीक, बेसिकली जो डीज़-एल्डर रिएक्शन है वो चार पॉइंट में पढ़ी जाती है। ठीक है, चार पॉइंट में पढ़ी जाती है। कौन कौन से में? FMO approach, diene, dienophile और regioselectivity. ठीक है, यदि एफएमओ की बात करें तो एफएमओ हमने किसमें पार्ट वन में पहले ही पढ़ चुके हैं, पार्ट वन में पहले ही पढ़ चुके हैं। और जो डाइन, dienophile और regioselectivity है वो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, मतलब पार्ट टू में हम इनके बारे में पता लगाएंगे कि डाइन कौन सी डाइन है वो रिएक्टिव होती है, कौन कौन सी dienophile है और इनकी regioselectivity क्या होती है। स्टार्ट करते हैं हम डाइन से। तो हमें पता है कि डाइन क्या होता है। यदि कॉन्जुगेट डाइन की बात करें तो क्या होगा, कोई दो डबल बॉन्ड रहेंगे और वो एक सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अटैच्ड रहेंगे। It can be open chain और साइक्लिक और सब्सटीट्यूटेड, मतलब जो डाइन है वो क्या हो सकती है, या तो ओपन चेन हो सकती है या साइक्लिक हो सकती है, सब्सटीट्यूटेड और नॉन सब्सटीट्यूटेड भी हो सकती है। अब बात करते हैं नेचर ऑफ डाइन की। तो बेसिकली ये ऑब्जर्व किया गया कि जो डाइन है वो जो डीज़-एल्डर रिएक्शन में पार्टिसिपेट करती है वो या तो होनी चाहिए कॉन्जुगेट डाइन होनी चाहिए या और फिर सिस फॉर्म में होनी चाहिए। ठीक है, तो हम बात करते हैं ए से लेके एच तक कि कौन कौन सी डाइन है वो जो रिएक्टिव है और कौन सी रिएक्टिव नहीं है। ठीक है, तो रिएक्टिव डाइन वो ही होगी जो या तो क्या होगी, कॉन्जुगेट डाइन होगी और प्लस में सिस फॉर्म में होगी। ठीक है, यदि ए की बात करें तो ए क्या है अपने पास, कॉन्जुगेट है, कॉन्जुगेट डाइन है। ठीक है, और ये क्या है, सिस फॉर्म में है, तो मतलब ये क्या होगा अपने, ये क्या है, रिएक्टिव होगी। बात करें बी की, तो बी क्या है, कॉन्जुगेट है। ठीक है, लेकिन ये क्या है, ट्रांस में है। ठीक है, और ये क्या है, एक रिजिड सिस्टम है, ट्रांस है और वो भी क्या है, एक रिजिड सिस्टम है, मतलब जो ये सिग्मा बॉन्ड है इसके थ्रू ये रोटेट नहीं कर सकता। ठीक है, रोटेट नहीं कर सकता, तो बी क्या होगा अपने पास, नॉन रिएक्टिव होगी या मतलब रिएक्ट नहीं करेगा। ऐसे ही बात करें सी की, तो सी क्या है अपने पास, कॉन्जुगेट डाइन तो है लेकिन ये ट्रांसफॉर्म में है, ट्रांसफॉर्म में है, लेकिन ये एक नॉन रिजिड सिस्टम है, नॉन रिजिड सिस्टम है, मतलब क्या होगा कि जो अपने पास ट्रांस, ट्रांस डाइन है वो क्या करेगा, सिंगल बॉन्ड के थ्रू रोटेट होके कुछ ऐसे प्रोडक्ट, कुछ ऐसे रिएक्टेंट इस, इस कन्फर्मेशन में चेंज हो जाएगा और ये क्या होगा, ये रिएक्टिव होगा, ये क्या होगा, रिएक्टिव होगा। ठीक है, ऐसे ही बात करें डी की, तो डी क्या है, एक साइक्लिक डाइन है और इसमें क्या होगा, एक सिस फॉर्म है और कॉन्जुगेट है, मतलब ये भी क्या होगी, एक रिएक्टिव डाइन।
क्या है, रिएक्टिव diene है। ई की बात करें तो ई क्या होगा कि ये ए में कन्वर्ट हो सकता है क्योंकि ये एक नॉन रिजिड सिस्टम है। नॉन रिजिड सिस्टम है मतलब ये ई ए में कन्वर्ट हो सकता है, मतलब ए ई भी रिएक्टिव diene है। बात करें एफ की तो एफ क्या है, सिस फॉर्म है, कॉन्जुगेट है, तो मतलब ये भी रिएक्टिव है। तो जी और एच में देखें तो ये क्या है, दोनों ही एक रिजिड सिस्टम है। रिजिड सिस्टम है तो मतलब ये क्या होगा कि सिंगल बॉन्ड के थ्रू रोटेट नहीं कर सकता है और उसकी वजह से क्या होगा, ये नॉन रिएक्टिव होगा, मतलब रिएक्टिव नहीं होगा, ठीक है, रिएक्टिव नहीं होगा। ये बात कर ली हमने कि कौन सी diene रिएक्टिव है कौन सी नहीं है। अब बात करते हैं हम एक स्पेशल केस की जिसके अंदर क्या होता है कि जो एग्जाम होता है तो एग्जाम में क्या होता है कि इसकी रिप्रेजेंटेशन ऐसे दी रखी होती है, ठीक है। बट एक्चुअल में जो टर्सरी ब्यूटाइल है वो क्या है, एक बिग ग्रुप है और वो इसकी वजह से क्या होगा, एक स्टेरिक इफेक्ट होगा। तो ये क्या करता है, ये एक्चुअली में सिस फॉर्म में नहीं एग्जिस्ट करके ये किसमें एग्जिस्ट करता है, ट्रांस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। सिस फॉर्म कभी एग्जिस्ट नहीं करता। तो क्या होगा, यदि एग्जाम में यदि हमें पूछा जाए कि ये diene रिएक्टिव है या नहीं है, तो इसका मतलब ये diene रिएक्टिव नहीं है, क्योंकि एक्चुअली में ये ट्रांस फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, कभी भी सिस फॉर्म में एग्जिस्ट करती ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो diene के हैं जो डीजल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक। तो ये था अपने पास सिंपल एग्जाम्पल। फर्स्ट वन क्या है अपने पास, सिंपल एग्जाम्पल है diene जो कॉन्जुगेट है सिस फॉर्म में है। ऐसे ही सेकंड है वो क्या है अपने पास, साइक्लिक है, ठीक है। अब थर्ड की बात करें तो थर्ड में क्या है अपने पास, दो टाइप की diene है। पहली diene कौन सी है, ये है, ठीक है। और दूसरी diene क्या है अपने पास, कुछ ये है, ठीक है। ऐसे यदि मैं फोर्थ में बात करूं तो फोर्थ में भी क्या है अपने पास, एक diene तो ये है और एक diene अपने पास ये है, ठीक है। अब हमें पता कौन कैसे चलेगा कि कौन सी ज़्यादा रिएक्टिव है और कहाँ से प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, ये ही बात हम आगे लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। ऐसे ही फिफ्थ की बात करूँ तो फिफ्थ में क्या है, एक साइक्लिक है और एक नॉन साइक्लिक है, तो इनमें से कौन सी ज़्यादा रिएक्टिव होगी, तो ये इसका पता हम नेक्स्ट स्लाइड्स में पता करेंगे। अब आगे मूव करते हैं, आगे मूव करते हैं और dienophile की तरफ। तो उसमें क्या है कि जो dienophile है, dienophile है वो क्या हो सकते हैं, एक तो सी डबल बॉन्ड सी वाले भी dienophile हो सकते हैं और एक हेट्रो वाले भी, हेट्रो सी डबल बॉन्ड मतलब एन डबल बॉन्ड ओ वाले भी dienophile की तरह काम कर सकते हैं डीजल्डर रिएक्शन में। ये साइक्लिक dienophile है और एक्चुअली में जो एल्काइन है, एक एल्काइन है वो भी dienophile की तरह काम करते हैं किसमें, डीजल्डर रिएक्शन में। अब बात करते हैं लास्ट एग्जाम्पल की, ये क्या है अपना लास्ट एग्जाम्पल है। तो इसमें क्या है कि जब हम बोल रहे हैं कि ये हेट्रो एटम है वो भी एक तरह से क्या हो सकते हैं, dienophile हो सकते हैं। तो इस ग्रुप में हम देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, ये वाला ग्रुप है वो दोनों एस डबल बॉन्ड ओ है, वो भी एक तरह से dienophile का काम कर सकता है। और जो दूसरा dienophile है वो कौन सा हो सकता है, सी डबल बॉन्ड एस, कौन सा हो सकता है, सी डबल बॉन्ड एस। मतलब यहाँ पे कौन कौन से एस डबल बॉन्ड ओ भी हो सकता है या, या अपने पास सी डबल बॉन्ड एस हो सकता है। तो अब ये ही पता लगाने बैठे हैं कि कौन सा dienophile मोर रिएक्टिव है और कौन सा लेस रिएक्टिव है। तो हम इसको नेक्स्ट मतलब नेक्स्ट स्लाइड्स में पढ़ने वाले हैं। अब बात करते हैं reactivity order की, डाइन और dienophile की। तो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जो होमो ऑफ डाइन है, होमो ऑफ डाइन है वो लूमो ऑफ dienophile के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। तो ये क्या है अपने पास, ये क्या है अपने पास, dienophile है, है ना। और ये अपने पास क्या है, ये अपने पास है डाइन है, ठीक है। ये अपने पास क्या है, डाइन है। हमने बोला था कि HOMO is interacting with the LUMO of dienophile, ठीक है। HOMO of diene is interacting with the LUMO of dienophile. अब किसी किसी को डाउट आया होगा कि why HOMO of dienophile is not interacting with LUMO of diene. तो हम इसको क्या है, एक HOMO-LUMO एनर्जी गैप के अकॉर्डिंग समझ सकते हैं। मतलब पहली बात हमें पता है कि ऑर्बिटल ओवरलैपिंग तभी पॉसिबल है जब HOMO-LUMO गैप क्या होगा, कम होगा, ठीक है। यदि हम होमो ऑफ डाइन की बात करें और लूमो ऑफ dienophile के HOMO-LUMO की बात करें तो उनके बीच में जो एनर्जी गैप है वो कितना है, ई वन है, ठीक है। और ऐसे ही यदि हम होमो ऑफ dienophile और लूमो ऑफ डाइन की बात करें तो उनके बीच में क्या है, एनर्जी गैप क्या है, ये है, ठीक है, ई टू है। अब हमें पता है कि क्या है, ई वन क्या है, लेस देन है ई टू से, ठीक है। यदि HOMO-LUMO गैप कम होगा, क्या होगा, HOMO-LUMO गैप कम होगा तो क्या होगा, HOMO-LUMO गैप कम होगा तो क्या होगा, बेटर ओवरलैपिंग होगी, बेटर ओवरलैपिंग होगी। और बेटर ओवरलैपिंग होगी तो क्या होगा, मोर रिएक्टिव होगा, मोर रिएक्टिव होगा। इसीलिए हम बोलते हैं कि जो होमो ऑफ डाइन है वो लूमो ऑफ dienophile के साथ रिएक्ट करता है, ना कि HOMO of dienophile LUMO of diene के साथ, ठीक है। ये हमने यहाँ से देख लिया कि reactivity order कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं, बात करते हैं एक्सपेरिमेंटल डेटा की, कि हमें पता कैसे चलेगा कि कौन से का होमो नीचे होगा और कौन से का लूमो। तो हमने स्टार्ट किया इथाइलिन और ब्यूटाडाइन से। तो इथाइलिन और ब्यूटाडाइन में देखा कि जो dienophile है ये कौन सा है अपना, dienophile है, ठीक है, और ये अपने पास क्या है, डाइन है, ठीक है। तो यदि डाइ-, डाइन के होमो की बात करें तो ये क्या है अपने पास, डाइन का होमो है, और ये अपने पास क्या है, dienophile का लूमो है, ठीक है। और उनके बीच में एनर्जी गैप कितना है, ये वाला गैप एनर्जी गैप है, ठीक है, जिसको हम ई वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक। यदि हम dienophile में, यदि हम dienophile में जो C H O group attach कर दें, क्या कर दें, C H O to, C H O group attach कर दें, तो एक्सपेरिमेंटल डेटा देखा गया तो उसमें क्या है, जो लूमो है वो अब यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा था, यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा था। तो यदि सी एच ओ के इफेक्ट से क्या होगा, जो HOMO-LUMO गैप है वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, मतलब ई टू हो गया। तो ई टू क्या है अपना, लेस देन है ई वन से, ठीक है। तो मतलब क्या होगा कि जो ई टू में है HOMO-LUMO ओवरलैपिंग की बात करें, HOMO-LUMO ओवरलैपिंग की बात करें तो क्या होगी, ज़्यादा होगी किसमें, ई टू में, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया, यदि मैं dienophile में, dienophile में यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करूं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करूं तो क्या होगा, मोर रिएक्टिव होगा, मोर रिएक्टिव होगा, ठीक है। ऐसे ही बात करते हैं हम किसकी, diene की। तो diene हम यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूटेड diene लेते हैं, ठीक है, सब्स्टिट्यूटेड diene लेते हैं। हमारा पहले होमो यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है यहाँ पे, जो किसका है, इथाइलिन का, किसका कर रहा है, इथाइलिन का। लेकिन यदि हम सब्स्टिट्यूट करते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से, तो उसमें देखा गया कि जो होमो है वो अब राइज करके यहाँ पे कहाँ पे आ गया, कुछ यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा था, ठीक है। और अपने पास लूमो कहाँ पे था, लूमो अपने पास यहाँ था, ठीक है, ये अपना लूमो था। तो अब देखें तो एनर्जी गैप क्या हो गया, इन सब्स्टिट्यूट वाले ग्रुप में क्या हो गया अपने पास, HOMO-LUMO गैप, HOMO-LUMO गैप क्या हो गया, डिक्रीज हो गया इसके कंपैरिजन में, किसके, नॉर्मल के कंपैरिजन में। मतलब क्या देखा कि यदि हम diene में, यदि diene में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अटैच करते हैं तो वो क्या होगा अपने पास, मोर रिएक्टिव होगा, मतलब HOMO-LUMO गैप कम होगा, और HOMO-LUMO गैप कम होगा तो मोर रिएक्टिव होगा। ये बात हमने देख ली, ठीक है। मतलब कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं कि smaller the HOMO-LUMO gap better overlapping and more reactive, ठीक है। अब हमने देखा कि जो diene है उसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अटैच करने से क्या होगा, वो मोर रिएक्टिव होगा, और जो dienophile था उसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करने से क्या होगा, वो मोर रिएक्टिव होगा, ठीक है। तो ये एक सीरीज है, ये एक सीरीज है, उसके अंदर हमने इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट को दिखा रखा है। ना इसमें कोई माइनस आई अप्लाई किया है, ना कोई प्लस आई, ना कोई प्लस एम, कोई माइनस एम। ये बात की हमने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ठीक है। तो हमने देखा कि जो ओ माइनस है उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है और जो हाइड्रोजन है उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे कम है। यदि इस सीरीज के अकॉर्डिंग यदि हम इस क्वेश्चन को सोल्व करना चाहें तो कैसे होगा, तो यदि हम ए की बात करें तो ए हमारा कहाँ लाई कर रहा है, O M E group. O M E हमारा ग्रुप लाई कर रहा है कुछ यहाँ पे, ठीक है।
बी की बात करें तो बी क्या है अपना कुछ यहाँ पे लाई कर रहा है, ठीक है। एन एच की बात करें तो एन एच अपना क्या है कुछ यहाँ पे लाई कर रहा है। ओ सी डबल बॉन्ड और सी एच थ्री की बात करें तो ये कुछ यहाँ पे लाई कर रहा है। और जो सी एच थ्री है वो क्या करेगा, कुछ यहाँ पे लाई करेगा हाइड्रोजन से पहले। और जो क्लोरीन है यहाँ पे, ये क्या है अपने पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो मतलब ये तो क्या है सबसे लीस्ट होगा, क्योंकि डाइन में हमने देखा, डाइन में क्या देखा हमने, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होना चाहिए, जबकि क्या है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है क्लोरीन, ठीक है। तो इसका मतलब ये सबसे लीस्ट हो गया, क्या हो गया, ये सबसे लीस्ट हो गया। यदि हम ऊपर वाली सीरीज के अकॉर्डिंग इनको रीअरेंज के मतलब ऑर्डर में रखें तो क्या होगा, सी सबसे पहले आएगा, फिर उसके बाद में ए है, उसके बाद में डी है, उसके बाद में ई है, और उसके बाद में बी है, और फिर एफ है, ठीक है। ये हो गया अपने पास reactivity order. ऐसे ही बात करें हम कि more substituted, less substituted, more conjugate, less conjugate की, ठीक है। तो यदि हम पहला एग्जाम्पल देखें तो पहले एग्जाम्पल में क्या है, ये क्या है, ग्रेटर कॉन्जुगेट है, मतलब हाई कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, हाई कॉन्जुगेट सिस्टम है, ठीक है। और इसमें क्या है, ये लेस कॉन्जुगेट सिस्टम, क्या है, लेस कॉन्जुगेट सिस्टम, ठीक है। तो हम यहाँ कंक्लूजन से क्या निकाल सकते हैं कि लॉन्ग कॉन्जुगेट सिस्टम होगा वो क्या होगा, मोर रिएक्टिव होगा। तो ए और बी की बात करें तो क्या है, A is more reactive than B, ठीक है। बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल में, दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो दूसरे एग्जाम्पल में हमने देखा कि क्या लिखा हुआ है कि more substituent more reactive. Actually में जो ये कंक्लूजन है ये एक्सपेरिमेंटल कंक्लूजन है, क्या है, एक्सपेरिमेंटल कंक्लूजन है, तो उसके अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या है, जो ए है वो मोर रिएक्टिव है किससे, बी से, क्योंकि ए में क्या है मोर सब्स्टिट्यूएंट है, ठीक है, इसलिए वो मोर रिएक्टिव है। अब बात करते हैं हम dienophile की, किसकी बात करते हैं हम, dienophile की। तो dienophile में हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ सीरीज है जिसके अंदर हमने फिर से वही बात कि ना कोई माइनस आई प्लस आई देखा गया है, ना कोई माइनस एम प्लस एम, कोई प्लस एम माइनस एम देखा गया है। ये एक विड्रॉइंग पावर के अकॉर्डिंग इनको अरेंज किया गया है। तो इनमें ऑब्जर्व किया गया जो एन ओ टू ग्रुप है उसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर सबसे ज़्यादा है और हाइड्रोजन का सबसे कम है। तो यदि हम इस क्वेश्चन को सोल्व करना चाहें तो इसमें हम देखें तो ए बी और सी डी में से किसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर ज़्यादा है, एन ओ टू का सबसे ज़्यादा है, तो डी क्या है, मोर रिएक्टिव होगा, ठीक है। उसके बाद में सी एच ओ और सी एच, सी एच ओ और C H O group और C double bond O R की बात करें तो सी एच ओ अपना यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है, सी ओ आर यहाँ कर रहा है और जो C double bond O R कहाँ यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है। यदि सीरीज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ऑर्डर क्या होगा, डी के बाद में ए आएगा, ए के बाद में सी और फिर बी, ठीक है। तो यदि जिस जिसको भी ये सीरीज समझ में आ गई, मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर समझ में आ गया किसी ग्रुप का, तो वो क्या कर सकता है, reactivity order find कर सकता है, ठीक है। ऐसे ही बात करते हैं लेस, लेस सब्स्टिट्यूटेड और मोर सब्स्टिट्यूटेड की। तो मोर सब्स्टिट्यूटेड क्या होगा, मोर रिएक्टिव होगा। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, डी सी बी और ए, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका ऑर्डर हो गया, reactivity order हो गया, ठीक है। ये बात हमने कर ली। अब हम क्या करते हैं कि हम डाइन और dienophile का क्या है पेयर बना के फिर reactivity order का पता करें तो कि कौन सा रिएक्टिव मोर रिएक्टिव होगा, कौन सा लेस रिएक्टिव होगा। तो हमने क्या किया, ये एक एग्जांपल लिया, इसमें क्या है पेयर ऑफ डाइन और dienophile है। तो ए बी और सी डी में से यदि हम काउंट करें कि सब्सटीट्यूट, तो इसमें ए में कितने टोटल सब्सटीट्यूट है, एक और दो, कितने हैं दो। ऐसे ही बी में बात करें तो कितने हैं, एक और दो, जबकि सी में कितने हैं वन टू एंड थ्री, और डी में कितने हैं अपने पास वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है, कितने हैं फोर। और हमें ये भी पता है कि जो डाइन है उसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होना चाहिए और dienophile में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होना चाहिए। तो वो ये चारों के चारों एग्जाम्पल इस चीज़ को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो हमें पता है कि मोर सब्सटीट्यूएंट, तो डी कौन से, डी में सबसे ज़्यादा सब्सटीट्यूएंट है तो डी सबसे पहले आएगा, फिर क्या होगा सी। अब ए और बी की बात करें तो हमें पता है कि जो ओ एम ई है, ओ एम ई है उसका इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर क्या है, सी एच थ्री से ज़्यादा है। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप पावर क्या है, सी एच थ्री से ज़्यादा है, तो मतलब ओ एम ई पहले आएगा, तो मतलब फिर क्या होगा, ए आएगा और फिर बी आएगा। तो ये क्या हो गया, इसका ऑर्डर हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं regioselectivity की। किसकी बात करते हैं, regioselectivity. बाय डेफिनेशन देखा जाए तो regioselectivity is the preference of one direction of chemical bonding making और breaking overall other possible direction. Definition से हमें कुछ समझ में आए या नहीं आए, हम इसको डायरेक्ट समझेंगे एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है। तो regioselectivity बेसिकली क्या होती है, यदि हमारे कोई रिएक्शन में कोई दो टर्मिनल है, कोई दो टर्मिनल है, उनमें से कौन सा टर्मिनल रिएक्ट करेगा, या तो ए करेगा या बी करेगा, ठीक है। उनमें से जो, जो रिएक्ट करेगा उसी के अकॉर्डिंग हम regioselectivity बोल सकते हैं। मतलब जो हमें ये डिफाइन करना है कि कौन सा टर्मिनल रिएक्ट करेगा, उसी को हम regioselectivity के नाम से बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि अब तक हमने पढ़ा, या तो हमारे पास क्या था, जो डाइन था वो सिमेट्रिकल था, या अपने पास dienophile सिमेट्रिकल था, ठीक है।
अब बात करते हैं अपने पास यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स की, जिसके अंदर क्या है, पहले दो एग्जाम्पल हमने लिए हैं, उनमें क्या है, जो डाइन है या dienophile है वो सिमेट्रिकल है और नॉन सिमेट्रिकल है। तो स्टार्ट करते हैं पहले से। तो पहले में यदि मैं प्रोडक्ट फॉर्म करूँ, पहले मैं प्रोडक्ट फॉर्म करूँ तो मेरा कुछ ऐसा प्रोडक्ट होगा और इसमें ये साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू ये कुछ ऐसा प्रोडक्ट, ऐसा कुछ प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही बात करूँ मैं सेकंड की, उससे पहले मैं एक बात और करना चाहता हूँ। यदि मैं डाइन को, डाइन को रोटेट कर दूँ, यदि मैं डाइन को रोटेट कर दूँ और मैं कुछ ऐसा कुछ लिख दूँ, ठीक है। अब मैं रिएक्शन करवाऊँ dienophile के साथ, तो इसमें कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, इसमें प्रोडक्ट फॉर्म होगा अपना, ये सिक्स मेंबर रिंग है, ये फाइव थी, ठीक है, और अपने पास कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। तो एक्चुअली बेसिकली ये दोनों सेम प्रोडक्ट है, ठीक है, दोनों क्या है, सेम प्रोडक्ट। ऐसा ही सेकंड केस में देखें तो सेकंड केस में क्या होगा कि ये इधर से अटैक करेगा, ये कुछ ऐसे अटैक करके ये क्या होगा, ये ब्रिज हेड में चला जाएगा और ये कुछ ऐसा प्रोडक्ट होगा। बट इसके केस में क्या होता है कि जो सी ओ टू निकल जाता है at the end, C O two remove हो जाता है। ये क्या होता है, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट कर जाता है और ये क्या होता है, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट करके इसको रिमूव कर देते हैं, मतलब सी ओ टू निकल जाता है और एट द एंड क्या होता है, कुछ एरोमेटिक प्रोडक्ट होता है, तो एरोमेटिक प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो इसमें एक ये बनता है, यदि हम रोटेट करके बनाएंगे तो भी क्या बनने वाला है, ये रोटेट करके बन-, बनाएंगे तो ये वाला बनने वाला है, ठीक है, जो दोनों सेम है क्योंकि अपने पास कोई और अदर सब्स्टिट्यूएंट नहीं है, ठीक है। ये बात कर ली हमने फर्स्ट और सेकंड की, तो मतलब यदि अपने पास सिमेट्रिकल डाइन और dienophile हो। अब बात करते हैं कि नॉन सिमेट्रिकल डाइन हो या dienophile हो और सब्स्टिट्यूट अलग अलग हो, मतलब डाइन और dienophile पे अदर अदर सब्स्टिट्यूएंट हो, तो कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा कौन सा नहीं होगा। यदि हम बात करें dienophile की, बात करें dienophile की, dienophile में हमने देखा था इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होना चाहिए। कौन सा ग्रुप होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होना चाहिए। तो इसमें क्या है, दो dienophile है, कौन कौन सा, एक ये dienophile है अपने पास और एक ये dienophile है, ठीक है। अब हम इस सीरीज से, अब हम इस सीरीज से ये पता लगा सकते हैं कि सी एच ओ का, सी एच ओ का इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर है ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप पावर क्या है, ज़्यादा है किससे, सी एच थ्री से। तो इसका मतलब प्रोडक्ट किस साइड से फॉर्म होगा, प्रोडक्ट अपना फॉर्म होगा सी एच ओ की साइड से। किस साइड से फॉर्म होगा, सी एच ओ की साइड से, ठीक है। प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होगा।
ये प्रोडक्ट फॉर्म होगा, ठीक है। तो इसमें क्या डिसाइडिंग फैक्टर था, जिसका जितना ग्रुप मतलब जिसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर ज़्यादा है उसी तरफ से प्रोडक्ट फॉर्म होगा, ठीक। फोर्थ एग्जाम्पल की बात करते हैं, फोर्थ एग्जाम्पल की बात करते हैं तो फोर्थ एग्जाम्पल में हमने देखा कि जो एक O C S three group है और एक सी एस थ्री ग्रुप है। अब हमें पता है कि ओ सी एस थ्री का electron donating power, electron donating power क्या है, ओ सी एस थ्री का ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में, अपने सी एस थ्री के। लेकिन अपने हमें पता है कि क्या होना चाहिए, dienophile पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होना चाहिए, ना कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की बात करूं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की बात करूं तो क्या होगा, सी एस थ्री का पावर क्या होगा, ओ सी एस थ्री से ज़्यादा होगा। किससे ज़्यादा होगा, ओ सी एस थ्री से ज़्यादा होगा। तो कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, तो ओ सी एस थ्री है साइड प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होगा, अपना प्रोडक्ट फॉर्म होगा सी एस थ्री के साइड से। किसके साइड से होगा, सी एस थ्री के साइड से, ठीक है। ये प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। ऐसे ही बात करें फिफ्थ की, तो फिफ्थ में हमने सीरीज में देखा कि जो सी एच ओ है, सी एच ओ का इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर किसकी किससे ज़्यादा है, सी एल से ज़्यादा है। तो मतलब प्रोडक्ट कहाँ किधर से फॉर्म होने वाला है, सी एच ओ से। तो इसका मतलब क्या हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं, जिस जिस बंदे को यदि जो वो टेबल याद है, वो टेबल याद है तो वो क्या होगा, हो गया उसके बीस twenty percent question, question easy way में सो, वो सोल्व हो गया, ठीक है। तो कुछ ये ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, तो ये कुछ, ये कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, ठीक है। ये बात कर ली हमने फिफ्थ क्वेश्चन। अब बात करते हैं हम कि regioselectivity को हम एक्सप्लेन कैसे कर सकते हैं। जैसे कि हमने ये वाला देखा तो हमने, हम बोल रहे थे कि ये कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा था, क्या हो रहा था, कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा था। और इसको देखें, यदि हम डाइन, dienophile को रोटेट करें और ऐसे लिखें तो कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, ठीक है। अब हम कैसे डिफाइन करें, अब बात, बात आती है regioselectivity की कि हम कैसे डिफाइन करें कि कौन सा वाला प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, कौन सा वाला प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, ठीक है। तो इसके केस में क्या है, ये दोनों ऑर्थो है, और इसके केस में क्या है, ये दोनों एक दूसरे के मेटा है, क्या है, मेटा है। तो अब कौन सा प्रोडक्ट बनने वाला है, अब हम इसको चार सेपरेशन से समझ सकते हैं, ठीक है। तो अपने पास क्या था, ये कुछ डाइन थी और ये अपने पास कुछ dienophile था। यदि हम बात करें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर की, तो क्या करेगा, जो ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेगा, और ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऐसे मूव करते हुए एट the end कौन से टर्मिनल पे रहेगी, इस टर्मिनल पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे हाई रहेगी, सबसे हाई रहेगी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे कौन सा चार्ज फॉर्म हो रहा होगा, नेगेटिव। ऐसे ही बात करें इस सी एच ओ की, तो इस सी एच ओ में क्या होगा कि जो ये वाला बॉन्ड है ये इधर मूव करके ये रेजोनेंट, रेजोनेंस पार्टिसिपेट करेगा, तो कौन सा प्रोडक्ट बॉन्ड, कौन सा रीअरेंजमेंट होगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज फॉर्म होगा। अब क्या होगा, जो नेगेटिव और पॉजिटिव जितने एक दूसरे के क्लोज रहेंगे उतने ही बेटर ओवरलैपिंग होगी, ठीक है। तो यदि मैं इसको इस फॉर्म में रखूं तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज रहेगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज रहेगा, तो मतलब जो प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है वो कुछ ऐसे फॉर्म होने वाला है, ठीक है, कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। यदि मैं इसको डाइन को अपने को dienophile को यदि चेंज करके चेंज करके यदि मैं ऐसे लिखूं और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट करें और यहाँ पे क्या होगा, ये कुछ अपना डाइन था वो ऐसा था, तो अब अपना नेगेटिव चार्ज कहाँ पे था, यहाँ पे था, तो जो अब जो नेगेटिव पॉजिटिव के बीच में अट्रैक्शन है वो क्या होगा अपना पास, लेस होगा और हम बोल सकते हैं बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा, ये प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होगा। जो इससे प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा था वो कौन सा था अपने पास, उसे इससे प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला था वो अपने पास था कुछ ऐसा, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट कभी फॉर्म नहीं होता, हमेशा ये ही प्रोडक्ट फॉर्म होता है, ठीक है। ये बात कर ली हमने किसकी, एक केस वन की। केस टू में बात करते हैं हम कि हमारा जो सब्सटीट्यूएंट है वो क्या है, अपने सी टू पे है। ये क्या था अपने सी वन था, ये सी टू, ये सी थ्री, ये सी फोर, एक्चुअली में सी टू ये है, तो मतलब जो सब्सटीट्यूएंट है, जो सब्सटीट्यूएंट है वो क्या अपने सी टू पे है, ठीक है। तो इसमें देखें तो इसमें क्या होगा, अपने यदि रेजोनेंस करवा के देखें तो क्या होगा, रेजोनेंस करवा के देखें तो क्या होगा, जो ये वाला टर्मिनल है, कौन सा ये वाला टर्मिनल है, इस पे नेगेटिव चार्ज जनरेट हो रहा होगा, ठीक है। और हमें पता है dienophile में कौन सा था, dienophile में कौन से टर्मिनल पे था, इस, इस टर्मिनल पे अपने पास पॉजिटिव चार्ज था, ठीक है। यदि हम इसको ऐसे देखें तो इनके बीच में क्या होगा, बहुत ज़्यादा गैप हो गया। यदि मैं इस dienophile को रोटेट कर दूँ, क्या कर दूँ मैं, रोटेट कर दूँ, अब क्या आ गया, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ है, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ है, मतलब बेटर ओवरलैपिंग होगी, तो ये क्या होगा, प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। तो प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म हुआ, ये कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हो गया, मतलब ये क्या है, पेरा है, ठीक है। यदि इसकी बात करें, यदि इसकी बात करें तो क्या होगा, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हुआ। यदि इसकी बात करें तो इसमें क्या होगा, प्रोडक्ट।
कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होगा जो ये क्या है, मेटा है, मेटा है। तो ये वाला प्रोडक्ट कभी नहीं बनता, ये वाला प्रोडक्ट कभी नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? क्योंकि जो पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन है वो होता नहीं है, ठीक है। ये बात कर ली हमने केस वन और केस टू की, ठीक। अब मूव करते हैं कि कुछ एग्जाम्पल्स की तरफ कि हमें कैसे पता चलेगा और हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो इनको एक, एक तरह से हम समराइज कर सकते हैं। कैसे, जो अपने पास था कि इसके अंदर कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, तो हम यहाँ पे पहले कंक्लूड निकल कर लेते हैं कि जो क्या है कि यदि अपने पास सब्सटीट्यूएंट, सब्सटीट्यूएंट, सब्सटीट्यूएंट यदि अपने पास सी वन पे है तो अपने पास कौन सा बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा, ऑर्थो प्रोडक्ट बनेगा, ऑर्थो प्रोडक्ट बनेगा। यदि अपने पास सब्सटीट्यूएंट कितने किस पे है, सी टू पे है, तो अपने पास कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, पेरा बनेगा, जो हमने मैकेनिज्म से देख लिया, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव इंटरेक्शन से देख लिया, पॉजिटिव नेगेटिव इंटरेक्शन से देख लिया, ठीक है। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अपने पास यहाँ पे कौन सब्सटीट्यूएंट कितने पे है, सी वन पे है, कौन से पे, सी वन पे है, ठीक है। तो सी वन के करस्पॉन्डिंग जो सब्सटीट्यूएंट ग्रुप है dienophile का वो कौन क्या होना चाहिए, ऑर्थो होना चाहिए, डायरेक्ट ट्रिक, डायरेक्ट ट्रिक है। तो ये क्या हो गया, सी एन, ये क्या है, ऑर्थो, ठीक है। बात करें सेकंड की, तो सेकंड में क्या है, सब्सटीट्यूएंट कौन से पे है, सी टू पे है। तो सी टू के करस्पॉन्डिंग जो dienophile का, dienophile का सब्सटीट्यूएंट है वो कहाँ होना चाहिए, पेरा होना चाहिए। कहाँ होना चाहिए, पेरा होना चाहिए। तो कुछ ऐसा प्रोडक्ट होगा, तो मतलब इसमें क्या करना पड़ेगा हमें, इसको ऐसे लिखना पड़ेगा और इसमें हमें कैसे लिखना पड़ेगा, इसमें ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब क्या हो गया, C one ortho, C two para, ठीक है, ये बात कर ली। अब हम बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल। थर्ड एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं जो ओ एम ई ग्रुप है, ओ एम ई ग्रुप कहाँ पे है, सी टू पे है। ओ एम ई ग्रुप कहाँ पे, सी टू पे। सी टू पे हमें क्या होता है कि पेरा बनेगा, ठीक है। तो यदि हम प्रोडक्ट फॉर्म करें तो ये क्या अपना ब्रिजेड कार्बन था, ठीक है। ये अपने पास क्या है, ओ एम ई, और जो सी एच ओ है वो यहाँ आ जाएगा। तो ये एक दूसरे के क्या है, ये पेरा है, क्या है, पेरा है, ठीक है। बात करते हैं फोर्थ की। तो फोर्थ में पहले हमें डिसाइड करना है, पहले तो हमें ये डिसाइड करना है कि, कि किसके करस्पॉन्डिंग में ऑर्थो बनेगा और किसके करस्पॉन्डिंग पेरा बनेगा, ठीक है। तो जो ओ एम ई ग्रुप है, हमें, हमने देखा था कि इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या थी, ज़्यादा थी, इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा थी, तो मतलब कहाँ पे, यहाँ पे मोर नेगेटिव चार्ज फॉर्म हो रहा होगा। क्या हो रहा होगा, मोर नेगेटिव चार्ज फॉर्म हो रहा होगा। dienophile का पता है कि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज था, ठीक है। तो अब हम कंक्लूड करके क्या बोल सकते हैं कि जिसका इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर होगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा उसके करस्पॉन्डिंग हमें ऑर्थो और पैरा देखना है। उसके करस्पॉन्डिंग हमें क्या देखना है, ऑर्थो एंड पैरा। क्या देखना है, ऑर्थो एंड पैरा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर किसका ज़्यादा है, OMe का है। तो OMe के करस्पॉन्डिंग क्या देखेंगे हम, प्रोडक्ट में dienophile का सब्स्टिट्यूएंट देखेंगे, ठीक है। तो ये क्या होगा, CHO। ये क्या है, एक दूसरे के ऑर्थो है, मतलब OMe क्या है अपने पास, C1 पे है, OMe क्या है, C1 पे है। तो NO2 कौन से, जो CHO group है वो कहाँ पे होगा, ऑर्थो होगा, ठीक है। किसके corresponding, corresponding to to OMe group, ठीक है। फिफ्थ की बात करें तो फिफ्थ में हमें पता है कि अभी देखा कि हमें OMe का इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर ज़्यादा था, तो मतलब क्या होगा, जो डिसाइडिंग फैक्टर है वो क्या है, OMe है। तो OMe के करस्पॉन्डिंग जो ये CHO group है वो कहाँ पे रहेगा अपने अभी, क्योंकि OMe क्या है अपने पास C2 पे है, और C2 पे कौन सा देता है अपने पास, पेरा। तो मतलब क्या होगा कि जो OMe के करस्पॉन्डिंग जो प्रोडक्ट में CHO की पोजीशन होगी वो क्या होनी चाहिए, पेरा होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, ये पेरा हो गया, ठीक है, पेरा। अब बात करते हैं सिक्स्थ के। सिक्स्थ में देखते हैं हम कि पहले हमारे डाइन का डिसाइडिंग फैक्टर था OMe। अब बात करते हैं dienophile की। तो dienophile में हमारा कौन सा ग्रुप हो गया, NO2 group क्या था अपने पास, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ज़्यादा था। एन यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की बात करें तो NO2 का ज़्यादा था किससे, CHO से। तो मतलब कौन सा डिसाइडिंग फैक्टर हो गया, NO2। तो NO2 क्या करेगा, OMe के कोरस्पॉन्डिंग क्या होना चाहिए, ऑर्थो होना चाहिए, क्योंकि जो NO2 group है ये क्या करेगा, यहाँ पे मोर पॉजिटिव चार्ज जनरेट कर रहा होगा रेजोनेंस से ऐसे, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या होना चाहिए, NO2 group क्या होना चाहिए अपना, और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज हो रहा होगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस dienophile को रोटेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो OMe है उसके करस्पॉन्डिंग NO2 क्या होना चाहिए अपना, OMe के करस्पॉन्डिंग NO2 क्या होना चाहिए अपना, ऑर्थो होना चाहिए, ठीक है। ये बात कर ली हमने सिक्स्थ एग्जाम्पल की। ऐसे ही सिमिलर है, यदि OMe अपने सेकंड पे है तो क्या होगा, NO2 के करस्पॉन्डिंग क्या होगा, ये एक दूसरे के पेरा होंगे, C2 पेरा होगा, ठीक है। तो जो ये OMe है और ये NO2 है क्या होंगे, एक दूसरे के पेरा होंगे, ठीक है। ये बात हमने देख ली, ठीक। तो हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि डाइन में जो मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का जो ग्रुप अटैच्ड है उसके करस्पॉन्डिंग हमें प्रोडक्ट डिसाइड करना है, और जो dienophile में मोर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है उसके अकॉर्डिंग हमें प्रोडक्ट डिसाइड करना है, ठीक है। ये बात कर ली हमने डाइन और dienophile की, ठीक। अब आते हैं एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या बात होती है एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो बेसिकली एग्जाम में डायरेक्ट फॉरवर्ड क्वेश्चन तो नहीं पूछते हैं, तो उसमें क्या होता है एक दो स्टेप और भी इंक्लूड रहती है। तो इसकी बात करें तो हमें हमारे पास ये कौन सा सिस्टम है, सी टू सब्सटीट्यूएंट ग्रुप है, ठीक है। और सी टू सब्सटीट्यूएंट ग्रुप है तो मतलब जो ये वाला ग्रुप है, जो dienophile पे अटैच्ड ग्रुप है, वो क्या रहेगा, पेरा रहेगा। तो हम प्रोडक्ट फॉर्म, प्रोडक्ट कुछ ऐसा बना लेते हैं, ठीक है। ये वाला ये कार्बन है, ठीक है। ये अपने पास क्या हो गया, ओ टी एम एस हो गया और ये पेरा सब्सटीट्यूटेड ग्रुप हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, सी टू था तो सी टू क्या देगा, पेरा देगा। सी वन क्या देता है, ऑर्थो देता है, ठीक है। ये बात कर ली। अब बात करते हैं कि हाई लाइक वाटर की प्रेजेंस में क्या होगा, जो ओ टी एम एस है वो हाइड्रोलिसिस होकर क्या होगा, फॉर्म कर देगा, डिप्रोटोनेट हो जाएगा, वो डिप्रोटेक्टेड हो जाएगा। और क्या होगा, ये ये कार्बन है, यहाँ पे ये कार्बन है जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं इससे, क्योंकि ये ब्रिजेड कार्बन है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये ओ एच फॉर्म हो जाएगा in the presence of water, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की, बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की। तो यदि हम पहले इसको देखें तो ये क्या हो सकता है, कीटोइनॉल फॉर्म में चेंज हो सकता है। कीटोइनॉल फॉर्म में यदि चेंज करें इसको हम, तो ये क्या है, ये इसकी कीटोन फॉर्म है। क्या है, कीटोन फॉर्म है। अब हमें पता है जो N A B H four है, जो N A B H four क्या करता है, कीटोन को तो रिड्यूस करता है लेकिन इसको रिड्यूस नहीं करता। मतलब अब प्रोडक्ट में कौन सा बॉन्ड रिडक्ट, कौन से बॉन्ड का रिडक्शन होगा, ये वाला तो ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन जो इधर एस्टर वाला जो ओ आर है, एस्टर वाला कार्बोनिल ग्रुप है, वो वैसा का वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो फाइनल प्रोडक्ट कौन सा रहेगा, ये वाला फाइनल प्रोडक्ट रहेगा, ठीक है। ऐसे ही एक और एग्जांपल की बात करते हैं। अब इसमें क्या होगा, इसमें हम देख सकते हैं दो ग्रुप है, एक वन पे है और एक थ्री पे है। मतलब इसको यदि वन प्राइम बोले, टू प्राइम बोले, तो यहाँ से क्या है, ये वन है, ये टू है, मतलब टू प्राइम पे है और वन पे है, ठीक है। तो अब हमें पता है कि O T M S O C S three में से डिसाइडिंग फैक्टर कौन सा है कौन सा नहीं है। तो यदि O C S three one पे है तो हमें पता होना चाहिए कि ओ सी एस थ्री के करस्पॉन्डिंग जो सी एच ओ ग्रुप है, जो सी एच ओ ग्रुप है वो क्या होना चाहिए, ऑर्थो होना चाहिए। और ओ टी एम एस के करस्पॉन्डिंग जो, क्योंकि ये सी टू पे है तो सी टू के करस्पॉन्डिंग क्या होना चाहिए, पेरा होना चाहिए। और जो ये वाला है वो सी वन है, इसके करस्पॉन्डिंग क्या होना चाहिए, ये ऑर्थो होना चाहिए, ठीक है। यदि प्रोडक्ट फॉर्म करें, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से प्रोडक्ट फॉर्म करें तो अपने पास यदि हम ऐसे अटैच करेंगे तो क्या हो जाएगा, ओ टी एम एस के करस्पॉन्डिंग सी एच ओ चला जाएगा, वो क्या क्या चला जाएगा, वो मेटा चला जाएगा, क्या चला जाएगा, मेटा चला जाएगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हमें रोटेट करना पड़ेगा, रोटेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम इसको यदि इसकी रिएक्शन हम इसकी रिएक्शन यदि हम इससे करवाएं वापस तो कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, कुछ जो अपने ये था इधर, तो हमने इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया है, तो अपना प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है। ये ओ टी एम एस यहाँ पे था अपना, ये डबल बॉन्ड यहाँ पे आया और सी एच थ्री यहाँ था, ये सी एच ओ यहाँ पे था, ठीक है। तो अपने पास कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हुआ। तो इसमें देख सकते हैं ये दोनों ग्रुप क्या है, एक दूसरे के और तो है, और हमें पता होना, हमें पता था कि ओ सी एच थ्री का कोरस्पॉन्डिंग सी एच ओ ग्रुप क्या होना चाहिए, ऑर्थो होना चाहिए। क्यों होना चाहिए, क्योंकि ओ सी एच थ्री किस पे है, सी वन पे है, सी वन पे है तो जो dienophile का सब्सटीट्यूएंट ग्रुप है वो क्या होना चाहिए, ऑर्थो होना चाहिए। और सी टू पे है मतलब सी टू प्राइम या सी टू पे है तो क्या होना चाहिए, पेरा होना चाहिए, और ये एक दूसरे के पेरा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो प्रोडक्ट फॉर्म हुआ है अपना वो सही है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की। तो in the presence of water क्या होगा, in the presence of water क्या होगा, जो अपना जो ओ सी एच थ्री ग्रुप है, जो अपना ओ सी एच थ्री ग्रुप है वो क्या होगा, प्रोटोनेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रोटोनेट हो जाएगा, ठीक है। ये अपना सी एच ओ ग्रुप है, ठीक है। अब, अब क्या करेगा, जो वाटर है, वाटर क्या करेगा, इस पर ट्राईमिथाइल सिलेन पे अटैक करेगा और ये क्या करेगा, ये बॉन्ड ब्रेक होके कुछ ऐसे मूव करेगा और लास्ट में, लास्ट में क्या करेगा, सी एच थ्री ओ एच निकल जाएगा, ठीक है, सी एच थ्री ओ एच निकल जाएगा। तो कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। अब हमें पूछा था number of oxygen atom in the product, तो number of oxygen atom product में कितने हैं, दो है। तो ऐसे क्वेश्चन हमारे न्यूमेरिकल टाइप में पूछे जाते हैं कि find out the number of oxygen atom, find out the double bond unsaturation in the product, तो हमें हम आराम से कर सकते हैं, ठीक है। ये बात कर ली हमने डाइन एंड dienophile की और regioselectivity की, मतलब कौन सा पार्टिसिपेट करेगा, कौन सा एंड पार्टिसिपेट करेगा, कौन सा नहीं करेगा। ऐसे ही हम मूव करते हैं बेंजाइन की तरफ। बेंजाइन भी क्या है, एक dienophile की तरह काम में ली जाती है। बेसिकली ये एक ट्रेपिंग ग्रुप होता है, मतलब ट्रेपिंग बोल सकते हैं हम dienophile. तो अब इसको हम प्रिपेयर कैसे करते हैं, तो हमें पता है कि एम लाइक मैग्नीशियम के करस्पॉन्ड प्रेजेंस में जो ये वाला सबस्ट्रेट है वो क्या करेगा, ग्रिग्नार्ड बनाएगा, एम जी बी आर बनाएगा, और इसके बाद में यहाँ पे नेगेटिव फॉर्म होगा और ये पार्टिसिपेट करके इधर इधर इसको फ्लोरीन को रिमूव कर देगा, तो बेंजाइन फॉर्म हो जाएगा। ऐसे ही यदि हम सेकंड की बात करें, यदि हम सेकंड एग्जांपल की बात करें तो इसमें क्या होगा, जो पहले एन एच टू ग्रुप है वो किसमें चेंज हो जाएगा, एन ट्रिपल बॉन्ड एन में चेंज हो जाएगा। उसके बाद में ये यहाँ से नेगेटिव मूव करके ये कुछ ऐसे हो जाएगा, तो माइनस सी ओ टू हो जाएगा, माइनस एन टू हो जाएगा, तो बेंजाइन फॉर्म हो जाएगा। ऐसे ही थर्ड एग्जाम्पल में हम बेंजाइन फॉर्म कर सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे मेथड है जिसके द्वारा हम बेंजाइन फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एग्जाम्पल की कि हमें कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो अब देखो, जैसे कि हमें पता था ओ सी एच थ्री था और टी एम एस था, तो इसमें क्या है अपने पास dienophile क्या सिमेट्रिकल है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो हम इसकी रिएक्शन करवाएं तो क्या होगा, ये कुछ ऐसे फॉर्म होगा, ठीक है। तो ये सिक्स मेंबर पहले था और ये कुछ, ये कुछ ऐसे फॉर्म हो गया, ठीक है। अब हमने देखा था H plus और वाटर की प्रेजेंस में क्या हुआ था, H plus और वाटर की प्रेजेंस में क्या हुआ था कि जो ये ओ सी एच थ्री ग्रुप था वो हाइड्रोलिसिस हो गया था, मतलब प्रोटोनेट हो गया था इसका, तो प्रोटोनेट हो गया था। और एट the end क्या हुआ था, जो वाटर था वो टी एम एस पे अटैक करके कुछ ऐसे बॉन्ड मूव करके ऐसा कुछ प्रोडक्ट फॉर्म हो गया था, ऐसा कुछ प्रोडक्ट फॉर्म हो गया, ठीक है। ये बात कर ली हमने। अब ये क्या है अपने पास, ये क्या है कीटोन फॉर्म में। यदि हम इसको इनोल फॉर्म में बदलें, इनोल फॉर्म में बदले तो क्या होगा अपने पास, कुछ ऐसा प्रोडक्ट होगा और ये क्या होगा अपने पास, एरोमेटिक, एरोमेटिक कंपाउंड होगा। तो ऐसे ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं कि find out the number of double bond unsaturation in the product, like how many will be there. तो we can, we can calculate like how many is there. So in this case we have to count for the ring and for the double bond, okay. अब बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल की। दूसरे एग्जाम्पल में क्या है, हम थोड़ा सा स्पेशल केस पढ़ते हैं। तो हम पहले तो हमें पता है कि डाइन और dienophile रिएक्ट करके क्या होगा, अपना पास साइक्लिक प्रोडक्ट दे देगा। और पहली बात दूस-, एक ये है कि यदि हमारे पास यदि कोई ब्रिज हेड में, ब्रिज हेड में कोई सब्सटीट्यूएंट लगा हुआ है, यदि कोई एटम लगा हुआ है, तो हम एक्चुअली में ऐसे साइक्लिक रिएक्शन, साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ये जो एस ओ टू ग्रुप है, जो एस ओ टू ग्रुप है वो क्या है अपने पास ऐसे है, ठीक है। और प्रोडक्ट कैसे फॉर्म हो रहा था अपने पास, ऐसे कुछ प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा था, ठीक है। अब क्या होता है ऐसे ग्रुप में जो ये बॉन्ड है, जो ये वाला बॉन्ड है, कौन सा वाला, ये वाला बॉन्ड है और ये वाला बॉन्ड है, ये क्या है ब्रेक हो जाते हैं। कैसे ब्रेक हो जाते हैं, ये वाला बॉन्ड इधर पार्टिसिपेट करता है, ये वाला बॉन्ड इधर मूव करता है और एट the end ये वाला बॉन्ड इधर मूव करके ये क्या करते हैं, एक एरोमेटिक एरोमेटिक प्रोडक्ट फॉर्म कर देते हैं। ऐसे ही बात करूँ मैं इसकी, मतलब वन की बात करें टू की बात करें, तो वन में क्या होगा, वन में क्या होगा अपने पास प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, यदि साइक्लिक प्रोडक्ट की बात करें, ये क्या है अपने पास डाइन की तरह हम काम में ले रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। साइक्लिक प्रोडक्ट फॉर्म करें तो ये क्या था अपने पास, ये ऐसा पार्टिसिपेट करके ऐसे कुछ, ये कुछ अपने पास साइक्लिक प्रोडक्ट बनाया। तो इसमें क्या होगा, इसमें ये बॉन्ड, कौन सा बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, ये इधर मूव करके इधर आएगा, ये वाला बॉन्ड इधर रोटेट करेगा, और ये वाला बॉन्ड इधर मूव करके क्या करेगा, माइनस सी ओ टू करके एरोमेटिक प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा। क्या कर देगा, एरोमेटिक प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा। ऐसे ही इसके केस में क्या होगा, माइनस एन टू होगा और ये भी ऐसा कुछ प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। तो ये बात हमने आज बेंजाइन तक की है। नेक्स्ट चैप्टर में हम बात करेंगे स्टीरियो केमिस्ट्री की, कि हम कैसे स्टीरियो केमिस्ट्री डिफाइन कर सकते हैं डाइन और dienophile से स्टार्ट करके, ठीक है। तो ये बात करने वाले हैं हम नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you for watching the video.